आज का टॉपिक है CMR 2017 का शेड्यूल, जिसमें नक्शे व प्लान बनाने के लिए निर्धारित चिन्ह दिए हुए हैं। टोटल चौंतीस सिंबल हैं, जिसमें कि पंद्रह सिंबल लाल रंग के हैं, ब्लू और रेड कलर का एक सिंबल है, जैसे कि डायरेक्शन ऑफ एयर करंट, उसमें इनटेक ब्लू कलर से दर्शाया जाता है और रिटर्न को लाल कलर से, और ब्लू कलर का एक सिंबल है और ग्रीन कलर का दो सिंबल है, और ब्रंट सियाना जैसे मिट्टी से बने हुए ईंट का रंग के दो सिंबल है, और तेरह सिंबल बिना कलर के हैं, वो काले रंग से ही दर्शाए हुए हैं। बुक में दिए हुए शेड्यूल पर एक नज़र डालते हैं। Boundary of lease hold red colour से दर्शाए हुए हैं। Underground coal barrier green colour से दर्शाए जाएँगे, और जैसे कि शाफ्ट, अबेंडन शाफ्ट, इंक्लाइन और अबेंडन इंक्लाइंस। आपको ये याद करने में इजी होगा कि माइंस में जितने भी इंट्रेंस के लिए जो भी तरीका अपनाया गया हो, चाहे वो शाफ्ट हो या फिर इंक्लाइन हो या फिर जो बंद कर दिए गए शाफ्ट या इन बंद कर दिए गए इंक्लाइन हो, उन्हें शेड्यूल में कोई भी कलर से दर्शाया नहीं गया है। चलिए अगले सिंबल्स की ओर बढ़ते हैं। पिलर एंड गैलरीज शेड्यूल में कोई भी कलर से नहीं दर्शाया गया है, और ड्रिफ्ट को ब्रंट सियाना कलर से दर्शाया गया है, और क्वार्टरली सर्वे लाइन को भी शेड्यूल में कोई कलर से दर्शाया नहीं गया है। स्टेपल शाफ्ट को और अबेंडन्ड स्टेपल शाफ्ट को लाल कलर से ही दर्शाया जाएगा। स्टेपल शाफ्ट किसे कहते हैं? जैसे कि कंटिगुअस सीम में एक सेक्शन वाइज करके काम किया जाता है, तो एक सेक्शन से दूसरे सेक्शन में जाने के लिए जो रास्ता बनाया जाता है उसे स्टेपल शाफ्ट, स्टेपल पिट कहते हैं। आपको ये याद करने में इजी पड़ेगा कि जो पिलर का जो भी सिंबल शेड्यूल में दिखाया गया है वो कोई भी कलर से दर्शाया नहीं जाता है। जैसे कि आप देख रहे हैं पिलर एंड गैलरी में जो पिलर का सिंबल है वो कोई कलर से दर्शाया नहीं गया है, और जैसे कि क्वार्टरली सर्वे लाइन में भी पिलर का ही सिंबल दिखाया गया है तो उसमें भी शेड्यूल में कोई कलर से दर्शाया नहीं गया है। चलिए अगले सिंबल की ओर बढ़ते हैं। फॉल्ट, फॉल्ट को भी लाल कलर से ही दर्शाया गया है, और डाइक और अदर इंट्रशंस जैसे कि डाइक, सील को भी ग्रीन कलर से ही दर्शाया जाएगा। अगला सिंबल है गोफ। जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि जिस सिंबल में पिलर दिखाया जाएगा उसको शेड्यूल में किसी भी कलर से दर्शाया नहीं गया है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं गोफ में भी पिलर का सिंबल ही है।
अगला सिंबल है सब्सिडेंस। सब्सिडेंस को रेड कलर से ही दर्शाया जाएगा। अगला सिंबल है बेंचमार्क। बेंचमार्क को भी शेड्यूल में किसी कलर से दर्शाया नहीं गया है। अगले सिंबल की ओर बढ़ते हैं। अगला सिंबल है सरफेस कंटूर। सरफेस कंटूर को भी ब्रंट सियाना कलर से दर्शाया गया है। आपको यह याद करने में इजी होगा कि ब्रंट सियाना कलर से दो सिंबल को दर्शाया गया है। पहला है सरफेस कंटूर और दूसरा है ड्रिफ्ट। अगला सिंबल है अंडरग्राउंड स्पॉट लेवल को भी ब्लू कलर से ही दर्शाया गया है। और अगला सिंबल है वाटर डैम। वाटर डैम को भी लाल कलर से ही दर्शाया गया है। और डायरेक्शन ऑफ एयर करंट में दो कलर से दर्शाए गए हैं। इनटेक को ब्लू कलर से दर्शाया जाएगा और रिटर्न हवा को लाल कलर से। और जैसा कि अगला सिंबल है डोर, वेंटिलेशन डोर को भी लाल कलर से दर्शाया जाएगा। अगला सिंबल है ब्रिक, स्टोन और कंक्रीट वेंटिलेशन स्टॉपिंग, जैसे कि ईंट, पत्थर या सीमेंट से बने हुए वेंटिलेशन स्टॉपिंग को भी लाल कलर से दर्शाया जाएगा। और फायर डैम्प, सील और स्टॉपिंग, आइसोलेशन स्टॉपिंग को भी लाल कलर से दर्शाया जाएगा। और एक्सप्लोजन प्रूफ स्टॉपिंग को भी लाल कलर से दर्शाया जाएगा। और अगला सिंबल है एयर क्रॉसिंग। एयर क्रॉसिंग और एक्सप्लोजन प्रूफ एयर क्रॉसिंग, मतलब किसी भी तरह का भी एयर क्रॉसिंग को शेड्यूल में कोई भी कलर से दर्शाया नहीं गया है। अगले सिंबल की ओर बढ़ते हैं। अगला सिंबल है रेगुलेटर। रेगुलेटर को भी लाल कलर से दर्शाया गया है और एक्सिलरी फैन को भी लाल कलर से दर्शाया गया है और टेलीफोन को भी लाल कलर से ही दर्शाया जाएगा। अगले सिंबल की ओर बढ़ते हैं। अगला सिंबल है underground first aid station. First aid station को मोटे प्लस के लाल रंग से दर्शाया जाएगा और इंजन हाउस रूम को शेड्यूल में किसी भी कलर से दर्शाया नहीं गया है और बोर होल को भी शेड्यूल में किसी भी कलर से दर्शाया नहीं गया है और सर्वे लाइन एंड स्टेशंस को रेड कलर से दर्शाया जाएगा। ये शेड्यूल का आखिरी सिंबल है। इस सेक्शन ऑफ सीम को भी शेड्यूल में किसी कलर से दर्शाया नहीं गया है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे और भी दोस्तों तक पहुंचाएं। Thank you.